तो अब टेसला की टीम एपरल की एंड में भारत जा रही है कि देखने के लिए कि कहां पर तीन बिलियन डॉलर्स का टेसला का प्लांट ले जाया जाए और पहली इंवेस्टमेंट आ रही है भारत के अंदर क्यूंके टीम पूरी के पूरी टीम आएगी भारत के अंदर और इस प्रोजेक्ट का जो बजट है वो तीन बिलियन डॉलर है यानि इलेक्ट्रिक कार का पहला और एक बहुत बड़ा प्लांट जो है वो इंडिया के अंदर लगने जा रहा है हमारा हम साया मुल्क भारत और वहां के लोग टेसला के मज़े उड़ाएंगे लेकिन पाकिस्तान की अवाम के अगर हम बात करें तो पाकिस्तान का मिडल क्लास बंदा जो है वो यहां पे औल्टो कार भी अफोर्ड नहीं कर पा रहा अगर हम दूसरी साइट पर देखें तो जो जूरत मुसल्मानों में और पाकिस्तानी उमें एक का ऩुरत पाकिस्ताना है और हम इंडियन से जादा टैलेंटेड हैं हाँ वो तो मैं भी बच्पने से कहा रहा हूं कि मैं सुपर मैन हूं लेकिन हो तो नहीं किया ना हमारी एक नाम तो था ना हमारा साथमे नंबर पे किस चीज़ पर हमारा साथमे नंबर पे नाम आता है इस चीज़ पर हम एटम में है जिसमें हम कह सकें कि हम दुलीया का मुकाबला कर सकें अल्य बता इंडिया इन चीजों में वाकियतन इंप्रूव है तो इसलिए दुलीए उस तर्स करती है और सारी धूंधा जाईगी हो इन्वेस्ट करें हमें हकीर समझती है एक जो ये वर्ल्ड की दुनिया वो कहते हैं ये हकीर है और ये फकीर है इन के से आगे पैसा दो इन से जो मर्जी काम कर वालो आपको लगता है कि पाकिस्तान देशत-गर्दों को सपोर्ट करता है तो आपको नहीं लगता कि नहीं करता आप इतनी बड़ी बात ओन क के रहे हैं तो मैं तो ठीक है रहा हूं सारी दुनिया ये बात कह रही है हम इंडिया को अप्रिशेट करते हैं कि टेक्सला भी मेरे इंडिया हो रही है और इसमें पाकिस्तानी को शरम करनी चाहिए है पाकिस्तान में इंवेस्टमेंट करने से इसलिए गबराता है कि मैंने की और मेरा पैसा ये डूब जाएगा उसकी वज़े से हमारे मुलक में हर चीज महिंगाई अरूज पे जा रही है अब ये चोटी सी मिसाल है कि जैसे ही रमदान से एक दिन पहले फरूट का सबजियों का रेट कम होगा रमदान आता है और रेट बढ़ जाते हैं नाम के हम मुसलमान है हमारे अपोजिट चले तो ये जो यहुदी ममालक है उसमें जैसे रमदान शریफ आते हैं तो इसमें यह तक्रीम 25 परसंट जो है ना वो रेट पे चीज ले आते हैं 75 परसंट डिसकाउट में कर देते हैं यहूदी हैं वो हम मुसल्मान हैं सिर्फ नाम के तो ऐसे पर हमारे पर जो इन्वेस्टर हैं वो कैसे इन्वेस्टमिंट का इतबार कर सकते हैं तो मुलकी मौशियत तबाह होगी हमारे कारोबार तो खतम होगी भारत अच दुनिया के लिए फेवरेट क्यों बन गया आपको पता उनके लिए स्पेशल गाड़ियां बना रही है टेसला की कमपनी जो जर्मनी में मुझूद है क्या कहते हैं आप गाड़ियां तो सर मैडम ब पे है अब आम बाहर की कंट्री में जहां भी चले जाना तो फोरन साइट पे खड़ा कर देंगे वो कहेंगे इसको पाउं से लेके सर तक चेक करना हम इतने गंदे हो चुके हैं पाकिस्तान जो है इंडियन और बंगला देश जैसे वह किसी भी कंट्री उन्हें फोरन पिकि कि पासपोर्ट नहीं है हम मुसल्मान इस काम बहुत आगे जा चुके हैं आखियर से काफी तरकी करेंगी हम मुसल्मानों की बात करें पाकिस्टाइन की बात करें मुसल्मान तो सुदिया भी है उनकी तो बड़ी इजफ़त है यह हम लोग पाकिस्तानी ग्रीन पासपोर्ट की जो शनाक्त बना चुके हैं ना लोग वो शायद ही खतम हो पाए आप कभी गई हैं बाहर की कंट्री में जी बिल्कुल मैं सौधिया गया वहां पाकिस्तानियों के साथ सलूग क्या हो नहीं उन्होंने बस हम अपनी मर्दी से कहीं यहां जा नहीं सकते हैं चेकिंग हैं सकती हैं हम एक शहर से दूसरे शहर नहीं जा सकते जब तक अपरूवल हो तो मुस्लिम कंट्री है में जूते मारी है वह ऐसी है ना बस बात तो यह ना कि हम पाकिस्तानी है में बात तो यह कि ग्रीन पासपोर्ट हमारे पास उसकी सजा तो हमें मिलनी चाहिए ना यह तो हमारे चीज़ कहते हैं कि हमारे यह कायद आजम साब नहीं गल्ती कर दी है कि पाकिस्तान बना दिया ये लोग ये सोचते हैं हम पाकिस्तानी ऐसे हैं बहरी मन lifetime कि इंतहा करते हैं हम कहते हैं यही चीज हमें 10,000 पे में चाहिए चाइना की कॉालिटी है वो बना के दे रहा एक जिसका बच्चा चाइना का स्टूडेंट कलास में स्टूडेंट बच्चे घड़ियां बना रहे हैं कैलकुलेटर बना रहे हैं अब उन्होंने मॉबाइल शुरू कर दी है तो वो मुलक तो फिर तरकी करेगा ना तो हमारे मुलक तो एक सुई का जो है ना वो नका नहीं बना सकता वो नहीं आज तक हम अपना बना पाए सुई हम बाहर से लेते हैं यह तो कॉालिटी है हमारी नाम के हम पाकिस्तानी है कि हमने भारत का मकाबला करना है भाई अभी हम दम्किया देते हैं अगर हम दूसरी साइड पर देखें तो जूरत मुसल्मानों और पाकिस्तानियों में वह जुरत हिंदू में यूद्यों में नहीं कौन से जुरत पाकिसान में कौन से एक कारनामा बता दे पाकिसानी होगा कारनामे तो हमने पुराने देखने है जो इस वह पता हमारे अंदर है दुनिया देख नहीं पारी वह सिर्फ हमें फ्राड करने का जूड बोलने का लूटने का जजबा बहुत हैं तो लोगों ने तो फिर हमारे पास कैसे आना है जजबा तो आप हिंदुस्तानी दिखा रहे हैं चाहिए हमें बुरा लगे लेकिन वो जजबा दिखा रहे हैं उनका मुलक आज दुनिया के पांच भी बड़ी ताकत है हर मुलक आपको पता है जो बिसनस अपना इलॉन मस्क वहां लेकर गए हैं दुनिया के सबसे बड़े बिसनस मैंने उन्होंने का था मेरा खाब है कि इंडिया के साथ बिसनस करो मुझे बताएं के बीस लाग में अगर आपको पाकिस्तान में कोई ब्रैंड न्यू कार खरीदनी हो तो आप कौन सी कार खरीदेंगे डैफिनेटली पहली बात यहां कि बीस लाग में कोई गाड़ी आती नहीं है ठीक है पाकिस्तान की एकनोमिकल और पैसे की कंडिशन इस तरफ लेस हो चुकी है कि कोई बीस लाग में गाड़ी नहीं आती इवन कि आप 20 लाग रुबे लेकर सेकेंड एंड गाड़ी भी डूनने चले जाए एफ देते हैं गाड़ी एफ लेकिन वो गाड़ी उसलेस होती है आप उसको लेकर दो तिन मिन बाद किसी ना किसी वर्क्शाप पी करी नहीं अदर आएँग एपर यानि हम हमें 20 लाग में पाकिसतान में कोई ब्रैड न्यू गारी नहीं बिल सकती है नहीं बिल सकती है अ ‑‑ वो पच्छीस लाक उडवे की ऑल्टो वी एक सार ब्रैंड यू अगर आप उसकी भी बात करते हैं उस पर भी ओन है आपको लेंड जब आप पर चेस करते हैं तो पर चेस करने के बाद आपको दो तीन मन्त वेट करना पड़ता देन आपको मिलती है तो मार्किट क्या तो पाक सब्सक्राइब कोई पचाजार सालरी वाला पहले बैंक से कोई लीस पर गाड़ी निकाल ले ले लेता था लेकिन आप इंट्रस्ट रेट इतना होने के बावजूद कि आपकी इस पर फाइनली मोहर लग गई है कि एपरिल के एंड में टेसला की फेक्टरी है उसका काम शु में भूचाल मचा हुआ है उन लोगों का कहना है कि हम आटो रिक्षा नहीं खरीच सकते बैटरी वाले रिक्षा का मेन्यूफेक्टरिंग हमरे देश में नहीं हो सकता सब कुछ हम चीन से इंपोर्ट करते हैं वहीं दूसरी और भारत में अब टेसला कंपने की कार मेड इन के तहद बनने वाली है दोस्तो टेसला की टीम इसी महिने के अंत में भारत के दोरे पर आने वाली है फाइनेंशियल टाइम्स की एक रिपोर्ट के मतबिक कंपनी द्वारा भेजी जाने वाली टीम उन राज्यों को प्रात्मिता देगी जहां पर आटोमेटिव हब पहले से है ऐसे फ्रदेशों में महराष्ट गुजरात और तामिलनाडू प्रमोग है दोस्तो टेसला भारत में अपनी पहली फैक्टरी के लिए तीन अरब डॉलर का निवेश करने जा रही है अब दोस्तो जल्द ही भारत में मेड इन इंडिया टेसला आपको सड़कों के ऊपर दो जबकि अल्टो कार 24 लाक रुपय में मिलती है और वो भी 650 CC एंजिन वाले तो दोस्तो आप साब साब देख सकते है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कार की कीमतों में कितना बड़ा डिफ्रांस है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें